मान लेते हैं कि आप खाना खाने एक रेस्टोरेंट में जाते हैं और वहाँ पर आप देखते हैं कि कई सारी उम्र के कई सारे अलग-अलग लोग बैठे हुए हैं और आप इस बात का पता लगाना चाहते हैं कि वहाँ कितने तरीके के कितने लोग हैं। मतलब आप ये पता लगाना चाहते हैं कि वहाँ कितने लोग जवान हैं, कितने लोग बूढ़े हैं, कितने लोग बच्चे हैं और इस तरीके से आप अपनी जानकारी को प्रदर्शित करना चाहते हैं और किसी तरह से आपको वहाँ पर बैठे हुए सभी लोगों की आयु का पता चल जाता है। आपने बैठे-बैठे उन सभी की आयु को यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन ये जो तरीका है, यहाँ ये जो अलग-अलग आयु आपने लिख रखी है, जिस तरीके से आपने लिख रखा है, ये आपको कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं दे रही वहाँ के लोगों के बारे में। तो इसे दिखाने का बेहतर तरीका क्या हो सकता है? एक तरीका तो ये है कि मैं अलग-अलग टोकरियों में बांट दूँ इन सभी उम्र के लोगों को। मेरे कहने का मतलब है, पहले मैं एक सारणी बना लेती हूँ, फिर बताऊंगी मुझे क्या कहना है। तो टोकरियों से मेरा मतलब है कि किस आयु के कितने लोग हैं। यहाँ पर मैं अपनी टोकरियों को लिख लेती हूँ, ये मेरी आयु की टोकरियाँ हैं और यहाँ इस पंक्ति में मैं उन सभी लोगों की संख्या को लिखूंगी जो हमारी इस टोकरी में आएंगी। तो यहाँ पर सबसे छोटी आयु मुझे एक वर्ष दिख रही है। मान लेते हैं कि हमारी पहली टोकरी है शून्य से नौ वर्ष की। तो इसी तरीके से हम अलग-अलग आयु के लोगों को अलग-अलग टोकरियों में बांट देंगे। मेरी दूसरी टोकरी होगी दस वर्ष की आयु से उन्नीस वर्ष तक की आयु के लोग, ठीक। मेरी तीसरी टोकरी होगी बीस वर्ष से उनतीस वर्ष के लोग। फिर मेरी चौथी टोकरी होगी तीस वर्ष से उनतालीस वर्ष की आयु के लोग। इसके बाद चालीस से उनचास वर्ष की आयु के लोग। फिर इसके बाद आएंगे पचास से उनसठ वर्ष के लोग और इसके बाद साठ से उनहत्तर वर्ष के लोग। और मुझे यहाँ अपने इस आंकड़े से दिख रहा है कि उनहत्तर वर्ष के ऊपर तो कोई भी और आयु नहीं है, तो मुझे इसके आगे टोकरी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए गिन लेते हैं हमारी हर टोकरी में कितने लोग हैं। पहले गिनेंगे हम कि शून्य से नौ वर्ष के बीच में कुल कितने लोग हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो छः लोग हैं जो शून्य से नौ वर्ष की आयु के हैं। इसी तरीके से दस से उन्नीस वर्ष के कितने लोग हैं इसका पता लगाते हैं। यहाँ पर एक, ये हो गया अठारह वर्ष, ये दो, ठीक है, और उसके बाद ये हो गया तीन। तो तीन लोग हैं जो दस से उन्नीस वर्ष के बीच में हैं। बीस से उनतीस वर्ष की आयु में हमारे पास एक, दो, तीन, चार और पाँच लोग हैं। यहाँ मैं पाँच लिख देती हूँ। इसी तरीके से तीस से उनतालीस वर्ष की आयु में हमारे पास एक, एक और मुझे एक ही दिख रहा है यहाँ पे, तो एक लोग हैं जो तीस से उनतालीस वर्ष की आयु के हैं। चालीस से उनचास वर्ष की आयु में हमारे पास हैं यहाँ पर एक, दो दो लोग हैं जो 40 से उनचास वर्ष की आयु के बीच में हैं और 50 से उनसठ वर्ष की आयु के यहाँ पर एक, दो दो लोग दिख रहे हैं मुझे। दो लोग हैं जिनकी आयु 50 से उनसठ वर्ष के बीच में है और आखिरी टोकरी है हमारी 60 से उनहत्तर वर्ष की। तो यहाँ पर एक ही आयु बची है मेरे पास, तिरसठ वर्ष वाली, और मुझे दिख रहा है कि सिर्फ़ एक ही आयु है जो 60 से उनहत्तर वर्ष के बीच में है तो यहाँ पर मैं एक लिख दूँगी। तो ये तरीका इस जानकारी को दिखाने का बेहतर लग रहा है। यहाँ पर हमने अपनी जानकारी को बहुत ही आसान तरीके से टोकरियों की मदद से अलग-अलग श्रेणियों में बांट दिया है। यहाँ से अगर कोई मुझसे पूछता है कि किसी वर्ष के कितने लोग हैं तो मैं बड़ी आसानी से अपने इस सारिणी को देख के बता सकती हूँ। तो ये तो एक तरीका हो गया इस जानकारी को या इस आंकड़े को अच्छे से समझने का। लेकिन अगर मुझे देख के समझना हो, मेरा मतलब है कि अगर मुझे किसी चित्र की मदद से समझना हो तो मैं कैसे समझूँगी इसे? और इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे आयत चित्र का। आयत चित्र आयत चित्र में हम अलग-अलग ऊंचाई के आयतों को बनाकर इस जानकारी को दर्शाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं यहाँ पर अपना अक्ष बना लेती हूँ। ये मेरा वाई अक्ष हो गया, ये मेरा एक्स अक्ष हो गया। यहाँ पर मैं अपने वाई अक्ष पे अपने इन संख्याओं को दिखाऊँगी कि मेरे पास कुल कितनी संख्याएँ हैं अलग-अलग टोकरियों की। यहाँ शुरू होती है ये एक से और सबसे बड़ी संख्या है छः, तो इसे हम एक से शुरू करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। और एक्स अक्ष पे मैं यहाँ पर इन टोकरियों को दिखाऊँगी। मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, यहाँ पर आएँगी मेरी ये उम्र वाली टोकरियाँ। हमारी पहली श्रेणी है शून्य से नौ वर्ष के बीच में। मैं यहाँ इसे लिख लेती हूँ, शून्य से नौ वर्ष। तो यहाँ पर इस आयु के लोगों को दिखाने के लिए मैं एक ऐसा आयत बनाऊँगी जिसकी ऊंचाई छः के बराबर होगी। मैं यहाँ पर इसके अनुदिश एक आयत बना लेती हूँ, इसकी ऊंचाई छः के बराबर है। तो ये वाला आयत ये बताता है हमें कि शून्य से नौ वर्ष के बीच में हमारे पास कुल छह लोग हैं। चलिए अब दूसरी श्रेणी की बात करते हैं। दूसरी श्रेणी है हमारी दस से उन्नीस वर्ष के बीच में। तो इसे दिखाने के लिए मैं फिर से एक ऐसा आयत बनाऊँगी जिसकी ऊंचाई यहाँ पर तीन के बराबर होगी। तो यहाँ पर मैं तीन के अनुदिश एक और आयत बना लूँगी ऐसे। तो ये आयत भी हमें यही बता रहा है कि 10 से 19 वर्ष के बीच में कुल तीन लोग हैं। तो चलिए अब 20 से उनतीस वर्ष की बात करते हैं। तो इस आयु के हमारे पास कुल पाँच लोग हैं। तो मैं फिर से एक ऐसा आयत बनाऊँगी जिसकी ऊंचाई पाँच के बराबर होगी। हमारा ये आयत उन लोगों को दिखाता है जिनकी आयु 20 से 29 वर्ष के बीच में है। अब 30 से उनतालीस वर्ष के लोगों की बात करते हैं। 30 से उनतालीस वर्ष का हमारे पास सिर्फ़ एक इंसान है, तो यहाँ पर एक है, यहाँ पे तो मैं एक ऐसा आयत बनाऊँगी जिसकी ऊंचाई एक के बराबर होगी। ये दिखाएगा उस व्यक्ति को जिसकी आयु 30 से उनतालीस वर्ष के बीच में है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो 40 से उनचास वर्ष के बीच में हमारे पास दो लोग हैं तो मैं यहाँ पे 40 से उनचास वर्ष लिख लेती हूँ। और इसके अनुदिश हम एक ऐसा आयत बनाएँगे जिसकी ऊंचाई दो के बराबर होगी। दो है यहाँ पे कहीं तो मैं इसकी ऊंचाई दो के बराबर बनाऊँगी और ये हो गया मेरा आयत जो हमें 40 से उनचास वर्ष के लोगों को दिखाता है। 50 से उनसठ वर्ष, इसके भी दो लोग हैं हमारे पास 50 से उनसठ वर्ष के भी दो लोग हैं। तो हम फिर से एक ऐसा आयत बनाएँगे जिसकी ऊंचाई हमारे इस वाले आयत की ऊंचाई के बराबर होगी। तो ये वाला जो आयत है, ये 50 से उनसठ वर्ष के लोगों को दिखाता है। अब आखिरी टोकरी की बात करते हैं। हमारी आखिरी टोकरी है 60 से उनहत्तर वर्ष की और 60 से उनहत्तर वर्ष के हमारे पास सिर्फ़ एक लोग हैं। तो मैं एक ऐसा आयत बनाऊँगी जिसकी ऊंचाई एक के बराबर होगी। तो हमारा ये आयत दिखाता है उस आयु के लोगों को जो 60 से उनहत्तर वर्ष के बीच में है और हमारा ये आयत चित्र अब पूरा हो चुका है। और इसे देखकर बड़ी ही आसानी से हम पता लगा सकते हैं कि हमारा ये रेस्टोरेंट कैसा रेस्टोरेंट है। यहाँ पर बच्चे काफ़ी ज़्यादा आते हैं और बच्चों के साथ-साथ यहाँ जवान लोगों की संख्या भी ज़्यादा है और बूढ़े लोग भी इस रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये एक पारिवारिक रेस्टोरेंट है और यहाँ पर हर उम्र के लोग आते हैं। और इस आयत चित्र को बनाने के लिए हमने इन सभी आयु को अलग-अलग टोकरियों में बांटकर इनकी संख्या लिख ली और उसके बाद अलग-अलग ऊंचाई के आयत बना लिए इस चीज़ को दर्शाने के लिए। और ज़रूरी नहीं है कि आयत चित्र हमें सिर्फ़ ये जानकारी दे, हम आयत चित्रों की मदद से कई और सारे आंकड़ों को दर्शा सकते हैं।